Hello friends, welcome to studybysandeeprohilla. Friends, आज की इस वीडियो में एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, राजस्थान की तरफ से नोटिस रिलीज हुआ है आपका एडवर्टाइजमेंट न्यू वैकेंसी के लिए। तो देख सकते हैं आप डेट यहाँ पर चार दस दो हज़ार बाईस को आपका नोटिस रिलीज हुआ है। और ये नोटिस आपका किस पोस्ट के लिए रिलीज हुआ है वो देखिए आप। आयोग द्वारा नगर नियोजन विभाग के लिए, यानी कि असिस्टेंट टाउन प्लानर की पोस्ट के लिए, सहायक नगर नियोजक की पोस्ट के लिए total 43 number of post यहाँ पर रिलीज हुई है आपकी राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर के द्वारा। तो देखिए, तो तैंतालीस नंबर ऑफ पोस्ट हैं आपकी। जनरल के लिए 10 पोस्ट हैं, जनरल वुमेन के लिए 3 पोस्ट हैं, विधवा के लिए 1, परित्यक्ता के लिए 1, सामान्य के लिए 7 और एससी के अंदर आपकी देख सकते हैं टोटल पोस्ट है, एसटी के लिए भी पोस्ट है, बीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस, तो सभी के मिलाकर आपकी यहाँ पर 43 नंबर ऑफ पोस्ट रिलीज हुई है असिस्टेंट टाउन प्लानर के लिए। जॉब लोकेशन आपकी राजस्थान में रहेगी। तो राजस्थान के अंदर आपकी ये पोस्ट निकाली गई है। तो क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो क्या क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए? Bachelor degree in engineering, civil, architecture, planning with post graduate degree in urban city, regional planning, traffic and transportation planning और एम टेक होनी चाहिए आपके पास इन प्लानिंग और एम जो एम प्लान है, urban regional traffic and transport environment are required. तो इनके इक्विवेलेंट आपकी पोस्ट होनी चाहिए। Bachelor degree in planning agriculture architecture from a recognised institute university established by law in India with 2 year experience. अगर आपके पास बैचलर डिग्री है तो 2 साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, तो कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए आपको Hindi written in Devanagari script and knowledge of Rajasthani culture की भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो ये क्वालिफिकेशन थी आपकी। राजस्थान में आपकी जॉब लोकेशन रहेगी और पे लेवल आपका यहाँ पर ग्रेड पे है एल फोर्टीन का रहेगा, लेवल 14 का। राज्य सरकार के नियम अनुसार परिवीक्षा काल में नियत मासिक वेतन फिक्स पे दे होगा और एज आपकी यहाँ पर ट्वेंटी टू फोर्टी होनी चाहिए। उसके बाद देखिए आगे क्या बोला गया है आपका। तो चयन प्रक्रिया की बात करें, अगर आपकी सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो अभ्यर्थियों का चयन लिखित परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा। आवश्यकता होने पर आयोग द्वारा उत्तर पत्रक, उत्तर पुस्तिका के मूल्यांकन में स्केलिंग, मॉडरेशन, नॉर्मलाइजेशन भी किया जा सकता है। संबंधित सेवा नियम के नियम 20 के अनुसार आयोग द्वारा उपयुक्त पाए गए अभ्यर्थियों के नाम राज्य सरकार नियुक्ति प्राधिकारी को अनुशंसित किए जाएँगे जो मेरिट के क्रम में होंगे। तो यहाँ पर आपका जो भी सिलेक्शन होगा वो एग्जाम पैटर्न पे होगा, एग्जाम लिया जाएगा, उसकी मेरिट पर ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। परीक्षा का स्थान और मंथ, परीक्षा स्थान और तिथि के संबंध में यथा समय सूचित किया जाएगा, यानी कि आपको बाद में बता दिया जाएगा कि आपका जो एग्जाम है वो कब कंडक्ट करवाया जाएगा।
तो लिखित परीक्षा उक्त पदों संबंधित सेवा नियम के 19 के अनुसार आयोजित की जाएगी। अगर डेट की बात करें आपकी, तो आवेदन आप कब से कब तक कर सकते हैं, तो 10 अक्टूबर से लेकर 9 नवंबर तक आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साइट के माध्यम से जो आपका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया जाएगा, तो वहाँ से भी आप डायरेक्ट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको ये फॉर्म फिल करना है। अब अगर आपकी एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो एग्ज़ाम पैटर्न आपका यहाँ पर दिया गया है, तो देखिए ये आपका तो सब्जेक्ट आपके जनरल नॉलेज ऑफ राजस्थान के, राजस्थान की जीके होगी, 40 number of questions and 40 total marks होंगे। उसके बाद जो कंसर्न सब्जेक्ट होगा आपका, उसमें 110 नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे और 110 ही आपके मार्क्स दिए जाएँगे। तो टोटल 150 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा और ढाई घंटे का यानी कि टू एंड थर्टी मिनट्स का आपको यहाँ पर टाइम दिया जाएगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। नेगेटिव मार्किंग आपकी यहाँ पर रखी गई है, for every wrong answer one third of the marks deducted, यानी कि वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रहेगी। उसके बाद wrong answer shall mean an incorrect answer और मल्टीपल आंसर्स। तो आपका देखिए ओ टी आर प्रॉफिट, अगर फीस की बात करें तो पाँच सौ रुपये आपकी यहाँ पर फीस रखी गई है। सॉरी देखिए, परीक्षा शुल्क आपका जो रहेगा जनरल कैंडिडेट के लिए साढ़े तीन सौ रुपये रखे गए हैं, S C B C E W S candidate के लिए टू फिफ्टी फीस रखी गई है और वन फिफ्टी रुपीज़ आपकी यहाँ पर रखी गई है जिनकी इनकम ढाई लाख से कम है। और टी एस पी क्षेत्र के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पर फीस रखी गई है। तो फ्रेंड्स देखिए ये एक इन्फॉर्मेशन थी, एक न्यू वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन जो आपसे शेयर करनी थी। तो आई होप आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।